Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और आज हम बात करने वाले हैं दिग्गज कंपनी टाटा स्टील के बारे में। देखिए दोस्तों, अगर हम आज के दिन देखें, आज है 21 अक्टूबर और आज के दिन भी स्टॉक में गिरावट का सिलसिला जारी है। ढाई परसेंट के करीबन जो गिरावट है अभी तक स्टॉक में देखी गई है। तेरह सौ ग्यारह रुपये नब्बे पैसे पर स्टॉक हमें ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा है। बात करें बाइंग एंड सेलिंग क्वांटिटी की, देखिए हैवी पैनिक सेलिंग यहाँ पर आज के दिन भी की गई है। तेरह लाख चौदह हज़ार क्वांटिटी अभी तक सेल हो चुकी है। वहीं बाइंग क्वांटिटी की बात करें तो तीन लाख बत्तीस हज़ार क्वांटिटी ही मात्र खरीदी गई है। तो आप साफ देख सकते हैं कि सेलिंग प्रेशर यहाँ पे अब भी बनता हुआ नज़र आ रहा है। और डिलीवरेबल क्वांटिटी की बात करें तो बत्तीस परसेंट की डिलीवरेबल क्वांटिटी यहाँ पर अभी तक उठाई जा चुकी है। तो फटाफट से डिस्कस करते हैं क्या रणनीति हमें अपनानी चाहिए इस स्टॉक के अंदर। देखिए दोस्तों, आपके सामने टाटा स्टील का डेली चार्ट लगा हुआ है। लगातार भयंकर गिरावट स्टॉक में होती ही जा रही है। लगातार रेड बियरिश कैंडल जो है दोस्तों वो बनती हुई आपके सामने दिख रही है और तेरह सौ बारह रुपये के करीब ये स्टॉक हमें यहाँ पर ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। यदि हम हाई की बात करें तो स्टॉक ने एक शानदार हाई भी बनाया था चौदह सौ छब्बीस रुपये का, लेकिन उसके बाद से लगातार स्टॉक में गिरावट यहाँ पर देखी गई है। दोस्तों एक सपोर्ट की यदि हम बात करें तो यहाँ पर स्टॉक में एक सपोर्ट बनता हुआ दिख रहा है बारह सौ बहत्तर रुपये के करीब। अगर इस सपोर्ट को स्टॉक तोड़ता है तो फिर ये बारह सौ रुपये के लेवल की तरफ लुढ़कता हुआ नजर आने वाला है। अगर बात करें यहाँ पर रणनीति की तो हमारे हिसाब से दोस्तों अगर आप यहाँ पर फ्रेश बाइंग करने की सोच रहे हैं तो थोड़ा आपको वेट करके चलना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अभी आपको थोड़ा वेट करके चलना चाहिए टाटा स्टील में बाइंग करने के लिए। जैसे ही बाइंग की अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी हम फ्रेश वीडियो ज़रूर बनाएंगे आपके लिए। तो यही रणनीति आपको अपनानी है इस समय टाटा स्टील स्टॉक में। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। तो यही बताने के लिए हमने वीडियो बनाई थी। यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।